तो फाइनली Indian Air Force लॉन्च हो चुकी है। कई लोगों के मन में सवाल थे कि क्या ये पबजी गेम की तरह है, क्या ये एक इंडियन पबजी गेम है, और जिस तरह से हम पबजी गेम में लोगों के साथ मिलकर खेलते हैं क्या उसी तरह से इस गेम को भी खेल सकते हैं। और ऐसे कई सारे सवाल आपके दिमाग में अभी आ रहे होंगे। बट इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस गेम में आपको सबसे पहले किस तरह के ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं, किस तरह के आपको यहाँ पर मिशन देखने को मिलेंगे, कैसे आप इस गेम को खेल सकते हैं और क्या हमें यहाँ पर पबजी गेम जैसा ही गेम प्ले देखने को मिलेगा। हर तरह की चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। इस गेम का मैं आपको पूरा रिव्यू देने वाला हूँ। तो अगर आप इस गेम को इंस्टॉल करने वाले हैं तो पहले आप इस वीडियो को देख लीजिए, इसके बाद आप इस गेम को इंस्टॉल कर सकते हैं। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जैसे आप इस गेम को ओपन करेंगे तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर वायुसेना का सील यानी कि लोगो दिखाई देगा, जो कि काफ़ी कमाल का है, काफ़ी ज़बरदस्त लगता है और मतलब एक फील आती है कि हाँ यार एक इंडियन गेम है और काफ़ी कमाल की है। अब जैसे इस गेम को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने बिल्कुल सिंपल और क्लीन इंटरफेस देखने को मिलेगा, लाइक कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड के नीचे की तरफ तीन बटन मिल जाएंगे, जिसमें सबसे पहला होगा करियर नेविगेटर। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप चले जाएंगे Indian Air Force की करियर वेबसाइट पर, जहाँ पर आप अप्लाई भी कर सकते हैं Indian Air Force को ज्वाइन करने के लिए। फिलहाल ज़्यादा विजिट होने की वजह से साइट जो है वो डाउन हो चुकी है, आप एक दो दिन के बाद ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एक और बटन मिल जाएगा जो है about IAF Indian Air Force. जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप Indian Air Force की ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएंगे। यहाँ पर आप Indian Air Force के बारे में कई सारी जानकारी ले सकते हैं, साथ साथ में आप यहाँ पर कुछ फुटेज देख सकते हैं, कुछ वीडियो देख सकते हैं जो कि काफ़ी कमाल के। आप एक बार जरूर से विजिट कीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एक और बटन मिल जाएगा जो है क्रेडिट्स का। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप Indian Air Force का जो हेडक्वार्टर है जो दिल्ली में है, उनका phone number, fax number, email ID सब कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं। नीचे की तरफ आपको मेक इन इंडिया का लोगो मिल जाएगा और यहाँ पर जितने भी डेवलपर हैं उनके भी नाम आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अभिनंदन सर जी का नाम देखने को मिल जाएगा। आप चाहें तो इसे चेंज कर सकते हैं, फिलहाल मैं चेंज नहीं करने वाला हूँ। राइट साइड के टॉप पर आपको एक आइकॉन मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करके आपको रजिस्टर करना होगा। तो अपना जो भी जीमेल आईडी है वो आप यहाँ पर ऐड कर दीजिए। इसके बाद आप यहाँ पर रजिस्टर कर लीजिए। तो चलिए फटाफट मैं रजिस्टर कर लेता हूँ। रजिस्टर करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अभिनंदन सर जी का एक अवतार भी देखने को मिलेगा, आप चाहें तो उसे कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक और कमाल का फीचर्स मिलेगा जिसकी मदद से आप अपने फेस जैसा भी अवतार यहाँ पर बना सकते हैं और आप देख सकते हैं इस अवतार ने Indian Air Force का यूनिफॉर्म पहना हुआ है। यहाँ पर आप कुछ लेबल भी लगा सकते हैं, जैसे जैसे आप इस गेम को खेलेंगे तो उस तरह से वो लेबल अनलॉक होते जाएंगे, तो यहाँ पर आप उस लेबल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यार ये काफ़ी कमाल की बात है कि हमारे जैसा दिखने वाला एक अवतार जिसने Indian Air Force का यूनिफॉर्म पहना है, ये हमारे लिए काफ़ी बड़ी बात है। मोड की बात करें तो यहाँ पर आपको तीन तरह के मोड देखने को मिल जाएंगे, जिसमें सबसे पहला होगा ट्रेनिंग। और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन तरह की ट्रेनिंग जो है वो कंप्लीट करनी होगी, जिसमें सबसे पहले तो आपको जेट को उड़ाना सीखना होगा, दूसरे में आपको मिसाइल दागना सीखना होगा और तीसरे में आपको लैंडिंग करना सीखना होगा। तो आपको ये तीनों ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है, इसके बाद आप अच्छे से इस गेम को खेल पाएंगे। इसके बाद का जो मोड है वो है सिंगल प्लेयर। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ मिशन आ जाएंगे, लाइक कुछ इस तरह से। जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पर कुदरती आपदा की या फिर सर्जिकल स्ट्राइक की या फिर हम बात करें एयर डिफेंस की, तो काफ़ी हाई लेवल के यहाँ पर आपको जो है वो मिशन देखने को मिलेंगे और आपको इन मिशन को कंप्लीट करना होगा। हर एक मिशन में आपको तीन स्टार लाने होंगे, तभी आप किसी नेक्स्ट मिशन को खेल पाएंगे। इसके बाद का जो मोड है वो है फ्री फ्लाइट, जहां पर आप अलग-अलग मॉडल के एयरक्राफ्ट को उड़ा सकते हैं। यहां पर आपको जो भी मोस्ट फेमस हमारे Indian Air Force के एयरक्राफ्ट हैं वो सारे आपको यहां पर मिल जाएंगे, तो आप उन्हें सिलेक्ट कर सकते हैं और उन्हें उड़ा सकते हैं और मिसाइल भी दाग सकते हैं। और फाइनली आपको यहाँ पर एक बटन मिल जाएगा सेटिंग का, जहाँ पर आप कंट्रोल को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसकी सेंसिटिविटी को चेंज कर सकते हैं, म्यूज़िक वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं और ग्राफिक्स की क्वालिटी को भी हाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैक्सिमम अल्ट्रा तक का ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, तो मैं अल्ट्रा ग्राफिक्स सेट जो है वो कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से ग्राफिक्स देख पाएँ। तो चलिए अब हम इसका गेम प्ले देखते हैं। अब जिन लोगों के माइंड में ऐसा था कि यहाँ पर आपको पबजी जैसा गेम प्ले देखने को मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर आपके पास होगा एक एयरक्राफ्ट और आपको इसे लेकर हवा में उड़ाना है। जो भी मिशन आपको दिया है उसे आपको कंप्लीट करना है। जहाँ पर आपको टारगेट दिया है वहाँ पर आपको निशाना लगाना है, वहाँ पर आपको मिसाइल या फिर बुलेट फायर करनी है। ग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई हाई ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक ठाक आपको ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे। बट मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में यहाँ पर आपको काफ़ी सारे अपडेट देखने को मिल सकते हैं, तो हो सकता है कि यहाँ पर आपको हाई ग्राफिक्स भी देखने को मिल जाए। आसान भाषा में कहूँ तो ये एक एयरक्राफ्ट गेम है जहाँ पर आपको कुछ मिशन कंप्लीट करने होते हैं और वैसे भी इसमें कुछ ज़्यादा मिशन तो है नहीं, तो कुछ ही दिनों में आप इस पूरी गेम को कंप्लीट भी कर लेंगे। बट ये गेम हमारी Indian Air Force से जुड़ी हुई है, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम इस गेम को पाँच रेटिंग दे गूगल प्ले स्टोर पर और एक अच्छा सा कमेंट भी जरूर से करें। अगर आप इस गेम को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ये आईफोन और Android दोनों प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है और दोनों की लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इस गेम को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगा। पसंद आया तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने व्हाट्सअप के सभी ग्रुप में, फेसबुक पर, ताकि सभी लोग इस गेम के बारे में जान पाए और समझ पाए कि Indian Air Force के एयरक्राफ्ट किस तरह के होते हैं, कैसे वो हवा में उड़ते हैं और क्या-क्या वो काम कर सकते हैं। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों, टेक केयर, बाय। वैसे आज रात को मैं पबजी नहीं खेलूंगा, आज रात मैं इस गेम को खेलने वाला हूँ।